सो है गाइस, तो फाइनली redmi 10 Prime को इंडिया में लॉन्च कर दिया गया है। सो आज की इस video में मैं इसके कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग्स को आपके आपको बताने वाला हूँ। या कह सकते हैं बेसिकली ऑल सेटिंग्स के बारे में हम बात करेंगे कि हम अपने मोबाइल फ़ोन के सेटिंग को कैसे कर सकते हैं ताकि हम जो है एज अ लॉन्ग टाइम इसको यूज़ कर सकें ईजिली। सो video बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं कि मैंने अपनी सेटिंग को ओपन कर लिया और इसकी खास बात यह है कि यहाँ पे आपको 12.5 जो है लाइक वर्जन जो ये अपडेट है ये ऑलरेडी करके दिया गया है। तो इस यहाँ पे हम बात करते हैं सबसे फर्स्ट यहाँ पे बैकअप एंड रिस्टोर या कह सकते हैं फैक्ट्री रीसेट का। तो इसके लिए अगर आप अबाउट फ़ोन पे क्लिक करते हैं तो अगर आपने कोई नया फ़ोन लिया है यानी कि redmi 10 Prime को अगर नया नया लिया है तो इसमें क्या होगा कि आपको जो है लाइक इसको रीसेट करना पड़ सकता है, क्योंकि बहुत बार क्या होता है कि सही से काम नहीं करता है या क्या होता है कि हमें रिस्टार्ट मतलब एकदम से एक सिरे से स्टार्ट करना होता है, जिसकी वजह से हम जो इसे रिस्टार्ट करते हैं। तो यहाँ से आप फैक्ट्री रीसेट कर सकते हैं, चाहे तो बैकअप एंड रीसेट भी कर सकते हैं, जो कि बहुत अच्छी चीज़ है। बात करते हैं सेकंड सेटिंग की। तो गाइस सेकंड सेटिंग है यहाँ पे सिक्योरिटी स्टेटस। अब यहाँ पे सिस्टम अपडेट पे भी मैं बात बात करने वाला था, बट मैंने को लगा कि नहीं ये उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है जितना ज़्यादा कि सिक्योरिटी स्टेटस है। सिक्योरिटी स्टेटस को अगर आप अपडेट करते रहते हो तो इससे आपका डेटा देन और भी बहुत सारी चीज़ें जो है सेफ रहती हैं। सपोज आपने अपने मोबाइल फ़ोन में बहुत सारे डेटा का कलेक्शन रखा हुआ है तो वो लीक नहीं होगा अगर आपका सिक्योरिटी स्टेटस सही है तो। तो यहाँ पर security update आप देख सकते हो कि यहाँ से इसका security update कुछ ऐसा है। बैक आता है, बात करते हैं यहाँ पर थर्ड सेटिंग की। तो third setting and most important है Additional Setting. तो Additional Setting पे क्लिक कर, अब इसके पहले भी मैंने 12.5 अपडेट के बाद Additional Setting कैसे काम कर रहा है इसके ऊपर एक प्रॉपर वीडियो बना कर रखा है, तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। एंड सिक्योरिटी स्टेटस वाले के ऊपर भी मैंने एक वीडियो बना कर रखा है, तो दोनों वीडियो का लिंक दे दूंगा, आप जाके एक बार देख लीजिएगा। ये दोनों वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होंगे। सो यहाँ पर हम Additional Setting पर क्लिक करते हैं। एक सेकेंड गाइस, यहाँ पर मैं बैक लेना चाहूँगा। ओके, सो अब हम Additional Settings में आते हैं। तो यहाँ पे आपको फुल स्क्रीन डिस्प्ले मिलेगा एंड यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा फुल स्क्रीन गेस्चर का। अगर आप इसे इनेबल कर देते हैं तो इसे इनेबल करने से ये होगा कि जैसे आप इसे इनेबल कर देंगे तो आपके ये जो तीनों कट बटन हैं ये हट जाएंगे एंड आपको कहीं से राइट या लेफ्ट साइड से कट करना होगा। इजीली आप ऐसे स्वाइप करोगे तो ये इजीली कट हो जाएगा। खास बात इसी का है। अगर इसके ऊपर पूरा चाहिए तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप जाके चेक कर लीजिएगा। एंड यहाँ पर भी बैकअप एंड रिस्टोर एंड यहाँ पे sound effect and factory reset तीनों ऑप्शन मिल जाता है, तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा, इसको जाके एक बार जरूर चेकआउट कर लीजिएगा। हम आते हैं गाइस बैक एंड बैक आने के बाद बात करते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट एंड बहुत ही ज़्यादा यूजफुल सेटिंग। तो गाइस ये है कलर स्कीम, जिस पे कि मैंने एक वीडियो बना रखा है, बट वो एक साल पुराना वीडियो हो गया तो वो कहीं और कर, और पे काम कर रहा होगा, बट अभी काम नहीं कर सकता है शायद, मेरे ख्याल से, मेरे को ऐसा लगता है। बट यहाँ पे हम आते हैं सर्च बटन पे, ऐसे आप कलर स्कीम ढूंढोगे तो शायद हो सकता है कि आपको ना मिले, बट यहाँ पे आप सर्च बॉक्स पे भी आके क्लिक करके सर्च कर सकते हो। चाहे आपको कोई भी इस मोबाइल फ़ोन में कोई भी सेटिंग समझ में नहीं आ रहा हो, कोई भी सेटिंग नहीं मिल रहा हो, तो आप सर्च बॉक्स पे इजीली क्लिक करके सर्च कर सकते हो। देन यहाँ पे हम डिस्प्ले वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देखिए schedule dark mode, brightness level, reading mode and यहाँ पे कलर स्कीम का एक आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा है। अब जैसे आप कलर स्कीम पे क्लिक करेंगे तो इसके बाद देखिए आपको तीन ऑप्शंस मिलते हैं, जैसे कि यहाँ पे स्ट्रेट एंड यहाँ पे स्टैंडर्ड। जैसे आप इनको इस पे किसी पे भी क्लिक करेंगे तो ये कुछ इसी तरीके से वर्क करते हैं। लेकिन यहाँ पे हम फर्स्ट वाले पे रखते हैं और नीचे में आप देखेंगे तो यहाँ पे default, warm, cool and custom. तो आपको कस्टम पे क्लिक करके रखना है, इसको कस्टम रखना है। एंड इसको जैसे जैसे आप स्वाइप करोगे, इस लाइक इसको जैसे जहाँ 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 पर जिस कलर पे ले जाओगे उस कलर का आपका डिस्प्ले का कलर हो जाएगा। तो यहाँ पे हम इसको कूल में ही रखते हैं, कूल में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। बैक आते हैं, बैक आए तो यहाँ पे फॉन्ट का ऑप्शन मिलता है, तो फॉन्ट यहाँ से आप चेंज कर सकते हो, जो कि सबको पता होता है। एंड टेक्स्ट साइज़ का यहाँ पे ऑप्शन मिलता है, तो यहाँ से चाहो तो आप अपने टेक्स्ट साइज़ को बड़ा कर सकते हो, छोटा कर सकते हो, बड़ा कर सकते हो, छोटा कर सकते हो। तो ये आपके ऊपर है कि आपको कैसा टेक्स्ट लाइक अच्छा लगता है। एंड इसके बाद बात करें तो इसमें बहुत सारे और भी ऑप्शन है, जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं। नीचे में कंट्रोल सेंटर स्टेटस बार पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ इस तरीके के आपके ऑप्शन होंगे। तो इन सभी के बारे में मैंने Additional Setting में वाले video में बता रखा है, तो उसको देखना मत भूलिएगा, उसको जाके एक बार जरूर देख लीजिए। एंड गाइस अब बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट एंड लास्ट सेटिंग की। तो गाइस वो सेटिंग है gallery Setting. अब gallery Setting क्या होता है, इसका आपको यूज़ कैसे करना है, इसके ऊपर मैंने एक प्रॉपर video अपलोड करके रखा है अपने चैनल पे, तो जाके चेक कर लीजिएगा, वो वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगा। एंड इसका मैंने दो पार्ट बना के रखा है, तो एक बार तो जाके जरूर आपको चेक करना चाहिए, because वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे हम आ चुके हैं एंड सेटिंग्स पे अगर आप क्लिक करते हैं तो देखिए यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें और ज़्यादा ऐड कर, कर दी गई हैं। तो ये जो सेटिंग वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा है इसको छोड़ के बाकी सबके ऊपर भी मैंने एक वीडियो बनाया है एंड स्पेशली सेटिंग्स वाले पे भी मैंने एक वीडियो बनाया है, तो जाके देख लीजिएगा। सो मेरे दोस्त यही था आज के वीडियो एंड I hope कि वीडियो आप सभी को बहुत ही अच्छा लगा। देन वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ऐसे ही न्यू अपकमिंग मोबाइल फोन्स या आने वाले मोबाइल फोन्स के बारे में नॉलेज लेने के लिए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए इतना ही, bye bye and take care guys, love you मेरे।